दोस्तों, हमारे कुछ भाइयों बहनों ने शिकायत दर्ज की है कि वो फिर भी डोनेशन नहीं कर पा रहे हैं। मैं एक बार फिर से आपको अकाउंट डिटेल्स, यूपीआई और रेजर पे का लिंक, ये तीनों चीज़ें जो हैं वो पिन कमेंट में दे रहा हूँ। बहुत सारे ट्रांजैक्शंस फेल हो रहे हैं और बहुत सारे हमारे भाई बहन जो हैं वो नाराज़ हैं। प्लीज़ वो नाराज़ ना हो। पिन कमेंट में मैं तीनों चीज़ें दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर आप डोनेशन कर सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। आज का वीडियो बहुत खास है। खास इसलिए है क्योंकि हम आज बताएंगे आपको कि इस लॉकडाउन ने कितनी सारी गलतफहमियां दूर कर दी हैं। हमें पता लगा है कि इस प्रकार से एकता कपूर जो अब तक घर घर की कहानी बयान कर रही थी, हमें पता लगा कि इस प्रकार से वो सेना को बदनाम करने का कार्य करती है, देश के खिलाफ कार्य करती है। हमें यह भी पता लगा कि बॉलीवुड जो है वो एक दाऊदवुड है, कराची वुड है और इसके अंदर चलने वाला जितना भी धंधेबाजी है उस सब को प्रायोजित करता है कराची। हमको यह भी पता लगा कि यूपीएसए में किस प्रकार से जिहाद फैल रहा है। लव जिहाद के बारे में जितनी बातें इस दौरान हुई हैं, सबसे ज़्यादा हम लोगों को उसके बारे में पता पड़ा है, क्योंकि जीवन में ठहराव आया है, लोगों बागों ने बैठ करके सोचना शुरू किया है। उससे बड़ी चीज़ युवाओं के हाथ में से जो एक तो टिकटॉक और दूसरा पबजी, यह जो छीना है इसने बहुत ज़्यादा जो गलतफहमियां फैलाई हुई थी उसको भी दूर किया है। चाइना के अंदर बॉर्डर पर घुस करके हिंदुस्तानियों ने वहाँ तक वार किया है, मार किया है। बहुत सारे ऐसे बिल विधेयक पास हुए हैं जिनके की आवश्यकता थी वर्षों से। लेकिन जो सबसे बड़ी चीज़ हुई है वो हुई है पत्रकारिता में बदलाव की। पत्रकारिता वो चीज़ है जो कि आप लोगों को आईना दिखाती है पूरे भारतवर्ष में जो नैरेटिव चल रहा है। कुछ पत्रकारिता ऐसी होती है जो नैरेटिव सेट करती हैं और जो कुछ ऐसी होती हैं जो जो चल रहा है उसको स्पष्टतया आप लोगों के सामने हूबहू जैसा है वैसा दिखाने का प्रयास करती है। एक समय था जब हम कारगिल में या फिर मुंबई में जिस टाइम पर हमला हुआ था ताज होटल पर, हमारे पत्रकार दिखाते थे, साइट्स दिखाते थे और बताते थे कि कहाँ पर पुलिस है, और ताकि उससे कि आतंकवादियों को बमबारी करने में आसानी होती थी। आज की मैं बात करूंगा, सबसे बड़ी बात जो हुई है वो हुई है रकुल प्रीत सिंह और धर्मा प्रोडक्शन का जो एक एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर है, इनकी गिरफ्तारी के बाद में जो उनसे पूछताछ हुई है उसके बारे में। रकुल प्रीत सिंह बताती है कि रिया जो थी वो उससे अपना सामान मंगवाती थी, यानी कि ड्रग्स मंगवाती थी, जो कि रकुल प्रीत सिंह के घर पर रखा हुआ था। और इससे भी बड़ा खुलासा हुआ है करिश्मा जो कि मैनेजर है किसकी, एक शकल से चरसी लगने वाला इंसान है रणवीर सिंह, उसकी जो वाइफ है Dipika पादुकोण, जिसके बारे में पिछले तीन चार दिन से पूरी बातें चल रही हैं, इसकी जो मैनेजर है करिश्मा, इसने ये बात बताई है कि हम तीन लोग ही एक ग्रुप में थे, जिसमें कि दीपिका पादुकोण उस ग्रुप की एडमिन थी और उसी ग्रुप के माध्यम से दीपिका ड्रग्स के आदान प्रदान की बातचीत करती थी। यह चैट जो बताई जा रही है वो 2017 की है और कुछ जो चैट्स थी वो डिलीटेड थी, लेकिन फिर भी एनसीबी ने उनको रिकवर कर लिया है। अब यहाँ से हमें पता लगता है कि दीपिका पादुकोण की जो प्रॉब्लम्स हैं वो और ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। यानी कि एक तरफ तो रकुलप्रीत सिंह इस बात की सच्चाई को बता चुकी है कि रिया ड्रग्स के कारोबार में संलिप्त थी, दूसरी तरफ ये बताया गया है कि जो करिश्मा है, मैनेजर है दीपिका पादुकोण की, उसने भी बता दिया है कि दीपिका पादुकोण और ये जो हैं ये ड्रग्स के आदान प्रदान की उसमें बातें किया करते थे। दीपिका पादुकोण की यहाँ तक बातें बताई जा रही हैं कि वो केवल और केवल ना केवल लेती थी बल्कि इसके पूरे के पूरे धंधे में भी शामिल थी। पिछले दिनों आप लोगों ने रणवीर सिंह के साथ में एक व्यक्ति, मुझे नाम उसका बिल्कुल नहीं पता है, लेकिन ये बताया जा रहा है कि वो दाऊद गैंग का व्यक्ति है, बॉलीवुड में पैसा लगाता है और ड्रग्स में भी काफ़ी पैसा लगाता है और ड्रग्स यहाँ पर बेचने, खरीद फरोख्त का काम वो करता है। अब युवाओं को ये सोचना चाहिए कि जो गलतफहमियां इस लॉकडाउन के दौरान उनके दिलो दिमाग में से ख़त्म हुई हैं, क्या उनको ये एक और गलतफहमी अपने दिलो दिमाग से नहीं हटा देनी चाहिए कि जिन भोंडीवाद के लोगों को ये अपने आदर्श बना करके बैठे, अपने हीरो और हीरोइन बताते हैं, एक्टर एक्ट्रेसेस बताते हैं, नायक नायिका बताते हैं, जिनके नाम की वो फिल्मों पर जी जान छिड़कते हैं, जिनके नाम के वो टैटू गुदवाते हैं, जिनके नाम के वो फ़ोटोज़ अपने घरों में चिपकाते हैं, यही नहीं उनके नाम पर अपने बच्चों के नाम रखते हैं, उनके जन्मदिन बड़े शान से उनके घरों के सामने लाइन लगा करके मनाते हैं, क्या उनको नहीं समझ आना चाहिए कि आप लोग जिन लोगों को आदर्श मान रहे हैं वो बेहद ही घटिया किस्म के लोग हैं। आज दीपिका पादुकोण हो, रकुलप्रीत सिंह हो या फिर रिया चक्रवर्ती हो, ये कोई भी क्यों ना हो, ये सारे के सारे एक ऐसी दलदल में फंसे हुए लोग हैं जहाँ की जो दुनिया है वो आपको यहाँ से बैठने पर तो बहुत चमकीली लगती है, लेकिन इसके पीछे, इसके पीछे हर चीज़ का धंधा है। वो चाहे शरीर का हो, शरीर के अंदर रहने वाले जितने भी अंग हैं उनका हो, चाहे हमारी सोच का हो, मानसिकता का हो, एक एक बाल का हो, हर चीज़ का धंधा होता है। इवन शरीर को नचाने वाले ड्रग्स का भी धंधा होता है। हर चीज़ एक धंधे पर टिकी हुई है, इसलिए इस शरीर को धंधा ना बनने दें। वापस आता हूँ पत्रकारिता के ऊपर। राहुल कंवल नाम का एक क्रांतिकारी पत्रकार है आज तक का। वैसे तो पत्रकारिता का स्तर गिरते हुए हमने अभी कल ही देखा है कि जब आर भारत के एक पत्रकार को एनडीटीवी और एबीपी न्यूज़ के पत्रकारों ने सरेराह ही पीटने की कोशिश की।
और उसका कारण मैंने जो स्टार्टिंग बताया है कि सोशल मीडिया के माध्यम से और जो कुछ राष्ट्रवादी चैनल हैं जिन्होंने इस पूरी की पूरी मुहिम को पूरे दमखम के साथ में उठाया है, किस प्रकार से कराची वुड दाऊद वुड के अंदर ड्रग्स पूरी तरीके से जकड़े हुए हैं युवाओं को, इसके खिलाफ जो लड़ाई लड़ी है उस पर कुछ पत्रकारों ने अपना रिएक्शन दिया है और वही रिएक्शन निकल कर आ रहा है बार बार आर भारत के पत्रकारों के ऊपर। लेकिन राहुल कंवल जो है वो एकदम से बौखला जाता है क्योंकि उसकी शायद मित्रता जो है या करीबियाँ जो हैं दीपिका पादुकोण के साथ में कुछ ज़्यादा ही हैं और ख़ास हैं। वो इस प्रकार से कि जब अभी 31 अगस्त सन 2020 की बात है, जब सुशांत सिंह राजपूत की मृत्यु हो गई थी, उसके बाद में राहुल कंवल एक ट्वीट करता है और वो कहता है कि हमारे पास में एक्सक्लूसिव सबसे तेज हमारे पास में वो व्हाट्सएप चैट है जिसमें कि सुशांत सिंह राजपूत की बहन सुशांत सिंह राजपूत के बारे में जानती है कि वो ड्रग्स लेता था और वो कह रही है कि समय से गोलियां दवाइयां ले लेना। यानी कि उस टाइम पर क्या हुआ, चमत्कार हो गया और ओप इंडिया ने उसको इसी टाइटल के साथ लिखा भी है। लेकिन अब अगर करिश्मा दीपिका पादुकोण की जो मैनेजर है और दीपिका पादुकोण के बीच में जो चैट थी यदि वो सामने आ गई है तो उसको निजता के अधिकार का हनन ये चीज़ दिखाई देने लग गई है। देखिए, निजता का अधिकार वहाँ तक है जहाँ आप दो लोग आपस में निजता के साथ में चैट कर रहे हो। आप अपने आपस में चैट करो, एक दूसरे को खाओ, एक दूसरे को पियो, चाहे कुछ करो। लेकिन जो मामला है वो मामला है एनसीबी का, वो मामला है ड्रग्स के कंजम्पशन का, वो मामला है ड्रग्स के आदान प्रदान खरीद फरोख्त का। तो ऐसे मामले में कुछ भी निजता नहीं है। राहुल कंवल जी, आप एक पत्रकार बन चुके हैं। पत्रकारिता आपके दिलो दिमाग, जहन या आपके प्रोफेशन में ही नहीं रही है शायद। अगर इसी प्रकार से आतंकवादी लोग भी इसी प्रकार की चैट करें और कहीं पर भी बम प्लांट करने की, कहीं पर किसी को किडनैप करने की, कहीं पर किसी की फिरौती लेने की कुछ भी प्लानिंग व्हाट्सएप पर कर लें, तो क्या आप कहेंगे कि निजता के अधिकार का हनन है? यानी कि आपके हिसाब से ओसामा बिन लादेन को यदि उसके घर में घुस करके मारा जा रहा है तो ये उसकी निजता का अधिकार का हनन है। यदि किसी आतंकवादी को उसके घर से पकड़ा जा रहा है तो वो उसकी निजता के अधिकार का हनन है। यही कहना चाहते हैं ना आप? तो क्या सुशांत सिंह राजपूत की जो मृत्यु हुई है वो किसी की फैमिली के निजता के अधिकार का हनन नहीं है? बिल्कुल है। अभी आप देखेंगे भी कि टीआरपी की होड़ में यदि आप एक चैनल है R Bharat, Sudarshan news, Zee news, ये लोग हैं जो सच्चाई को प्रस्तुत कर रहे हैं। लोग सच्चाई देखना चाहते हैं, लोग सच्चाई जानना चाहते हैं। जब वो जानना चाहते हैं तो उसको देखते हैं और देखने से उनकी टीआरपी बढ़ती है। यदि आपको टीआरपी से ही प्रॉब्लम है तो आप भी सच बोलना शुरू कर दीजिए।
लेकिन आप लोगों ने सोचा हुआ है कि हमने तो पैसा खाना है, और वही चीज़ हमें बार बार देखने को मिलती है राजदीप सरदेसाई के रूप में, राहुल कंवल के रूप में, और या फिर इनका जो साइड बिजनेस पार्टनर है लल्लन टॉप, उसके रूप में। ये सारे के सारे जो लोग हैं वो प्रोपेगेंडा सेट करने के ऊपर ही काम करते हैं। जो प्रोपेगेंडा हिंदुस्तान के खिलाफ चलाया जा रहा है उसको एक्सपोज करने में इनका कोई योगदान नहीं रहता है। तो आज की वीडियो सिर्फ मैं सिर्फ इतना ही, मैं इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ आपको ये बताना चाहता था कि आप लोग जिन लोगों को अपना आदर्श मानते हैं वो लोग इस नीचता की दलदल में इतने गहरे जकड़े हुए हैं कि जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। और वो कल्पना, मैं कहता हूं कि आप निजता में रहिए, अपने आपस में पति हो, पत्नी हो, दोस्त हो, चाहे आप कुछ भी कीजिए, लेकिन जो देश के अधिकारों की बात है, देश के जनाधार की बात है, देश के युवाओं की बात है, संप्रभुता की बात है, कम से कम उसके साथ तो कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए। मेरे संग बोले Satya Sanatan vedic धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।